लड़ाई में बलकि उसके बाद भी हमारे देश की स्वाधिन्ता को बनाए रखने में हमारे गर्दंत्र को बनाए रखने में निरंतर अपने प्राणों का वलिदान दिया है मैं मनीश छानश आप सभी का आजवागत करता हूँ और इस कारेक्रप को शुरू करने के लिए मैं सबसे पहले आगरे करूँगा हमारे विद्याले के अध्यापत श्री अनीत दुएदी जी का के वो मंच पर आएं और कुछ विचारों के द्वारा हमें गर्दंत्र दिवस की मांद्वता बताएं अनीत सर हन्यवाद मनिश सर्थ आपको मुझे आउसर प्रिदान करने के लिए मेरे विद्याले के सम्माननी प्रिंस्पल साहब मंच पर आसीन जोटी सर और मेरे सभी विद्याले समित से चोड़े हुए सभी मित विद्याले मित और प्रवंत समित के सदस्ट और इन सबसे बढ़कर जो आज हमारे लिए गर्द की बात है वो है हमारे बीज में डाक्टर साहब का उपस्तित होना जिन्होंने कि इस कोरोना महा मारी के समय में एक स्वस्त कर्मी के रूप में और हम सब के लिए अपने कर्तब्यों का सबसे बढ़कर निर्वान करने के लिए हमारा सबका कर्तब्य है कि हम इस प्रोग्राम को सुरू करने से पहले इनका स्वादब करें मैं का और जैसा कि मनिस्षत ने पहले ही बोल दिया आज हम मारा ये 75 हम स्वतंतरता दिवस की जो हमारी वर्ष गांठ वो चल रही है और आज हम व्यक्तिकत रूप से 26 जन्वरी गड़पंतर दिवस 73 वी बार मना रहे हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि हमने पहली बार जो गड़पंतर दिवस मनाया था वो 26 जन्वरी 1950 हो हमाने अपना संविधान लागू किया और मनाया इसके पहले सबसे पहले लाहौर में रावी नदी के तत पर 26 जन्वरी के ही दिन भजा फैराया गया था पंडी जवारला नेहरू और तब हमने ये प्रण लिया था कि हम स्वतंतर्ता ने कर रहेंगे स्वतंतर्ता हमें मिल गई लेकिन स्वतंतर्ता के साथ हमें अपने अधिकार भी मिले और हमें अपने कर्तब पे भी मिले आज जितने भी महान पुरुस जैसा कि मनीस्तर ने बोला चाहे भगत सिंग हो चंद से खराजाद हो या जितने भी अनकने रानी लक्ष्मी बाई पहले अगर हम चलते हैं तो वहाँ हैं रानी चेनम्मा है या जिन लोगों ने भी हमारे आज बल्दान दे दिया अपने प्राणों को हस्ते हस्ते तेस साल की उम्र में भगत सिंग ने फांसी का फंदा हमारे लिए चूम लिया तो हमारे लिए ये कर्तब है कि हम उनके सपनों को पूरा करें हर ब्यक्ति चाहे वो मलेटरी में हो भौज में हो या उकरांतकारी हो व हम सभी देश भक्त हैं उस इस्तर पर कि जहां पर मैं हूं अगर ये व्यक्ति जहां पर भी हैं वो अपनी निष्था से अपने कर्तब्यों के साथ इमांदारी से अपने कर्तब्यों का नित्वहन कर रहे हैं तो वो सभी देश भक्त हैं और वो किसी भी उस देश भक्त से कम नहीं है जिन्होंने की देश के प्राणों के लिए अपना बल्डान दिया है अपने प्राणों की आउतिती है और तो इसलिए जहां तक कर्तब्यों की बात है आप हम सभी को अपने कर्तब्य इमांदारी के साथ पूरी निष्ठा के साथ अगर मैं स्टिक छकूँ तो मुझे अपने कर्तब भी निभाने हैं आप समाज में में। और इसके साथ ही मैं मनिश सरकोपुना आमंत्रित करूँगा और आप सभी को गड़पंत्र दिवस्की विद्याले परिवार की तरफ से बहुत-बहुत सुबकामना है और आप अपना कार जहां पर भी हैं इमांदारी पूर्वक्त निश्था पूर्वक्त करते रहेंगे धन् हम किसी और की तरफ मुथ आखने के बजाए हम अपने आप में इतने संपन्य थे कि हम अपने फैसले स्वैम ले सकें इस सम्विधान ने हमें वह आजादी दी कि हम चाहे हम किसी भी जाती, धर्ण, समाज की किसी वर्ग से आते हों, हम सर उठाके चल सके और इसी सम्विधान की गरीमा को आगे बनाये रखने का हमारा प्रण होना चाहिए और हम ये कोशिश करें कि हम सम्विधान के मूल्यों को बचा कर रखें ताकि अपने आने वाली पीडि से या सम्मानित देश के नागरी बनने में मौका दें। इसके बाद मैं हमन्तित करूँगा डॉक्टर अनिल कुमार जी को कि वो आएं और अपने विचार जखते हैं। डॉक्टर निल कुमार रेस्पेक्टिट प्रिंचिपल साथ, एसेंसी मेंबर्स, रेस्पेक्टिट डॉक्टर एंड मेरी सभी साथियों। देखिए जो गड़तंत्र की बात है, इसके अंदर समिधान जो वर्ड आया है, वो एक डॉक्वेंट का नाम है। और जब वो डॉक्वेंट यहां पर लाग हुआ, तभी इसको गड़तंत्र के रूप में हमने मनाना स्टार्ट किया। इसमें जो भी अध्यक्ष के रूप में या समिधी के रूप में जो मेंबर्स थे, उनका बड़ा योगदान था। और हम एक छोटी सी चीज को लिखने के लिए एक छोटी सी बुक को लिखने के लिए जैसे एक चोटी सी बुक को लिखने के लिए हमको दो तीन ती राप्ते लग जाते हैं इसके बाद भी इसमें कमिया रहा जाते हैं लेकिन एक ऐसा डोकॉमेंट जिसको दो साल ग्यारा महिने और अठारे जिने में लिखा गया उस डोकॉमेंट के अंदर कितनी इंपोर्टेंट चीजे लिखी गई हैं जिसके अकॉर्डिंग जैसा भी मनीशी बता रहे थे कि हम आत निर्वर हुए हमारे अपने लौ हमारे रेगुलेशन्स लौ और अडर हमारी महिलाओं के सभी के अधिकार OBC के अधिकार SC, ST, OBC, Emanity, General जो भी हमारे नागरिक हैं देश के अंदर उन सब को क्या करना कैसी करना कब फॉलो करना किस तरी की बात को मानना किस तरी की बात को नहीं मानना हमारे अधिकार क्या होंगे और हमारी लिमिट्स क्या होंगी वो सारी चीजे आजी के दिन लागू कर दी गई औ और हम एक संपर्वुत के रूप में अपना जो काम था उसको करने के लिए सक्षम होएं तो मैं जादा बड़ा वक्ता तो नहीं हो मैं किवल ये कहना चाहता हूं कि इस डॉकुमेंट के अकोडली हम सारे काम करें जैसा कि अभी हमारी अनीसी ने बताया था कि जो भी हमारी दूटीज हैं ओवराल एल्स्वेर वी आर एग्जिस्ट जहां पर भी जिस्पोस पर भी हम हैं वी आज के दिन हमके वल यही प्रण लेले की जो डूटीज हमारी हैं वो हम तरीके से और अच्छी तरह से अपनी जिम्ववारी के साथ responsivity के साथ निवाएं जहां पर जैसे भी हैं हम स्टुडेंट का हम काम स्टुडेंट की तरह हैं टीचर दो टीचर की तरह करें डॉक्टर डॉक्टर की तरह करें परसीबर साथ अपना डूटी एकोर्डिंगली निवाएं तो यह सारी चीज़ें इस कि देश आज भी चलना है कितना ही उसके अंदर इमानदारी हो कितना ही उसके अंदर मेडियम टाइप के लोग हो लेकिन कुस अपना कुछ आइसा जरूर है कि जो इस देश को आगे प्रवारी फैक्टर नहीं होता तो आप देखेंगे बहुत सारे बच्चों को भी इनाम इसी जाकी के टाइम पर मिलेगा बहुत सारी स्टेट हैं वो लड़ते रहते हैं कि हमारी जाकी को सामिल किया जाए इसका मतलब कि इस समिधान दिवस के दिन इस गरतंतर वाले दिवस के किया क्या हमारी प्रोगेस रही क्या हमारी व्रद्धी हुई क्या हमने ड्वलप्रेंट किया उस सब को हम थोड़ा बहुत उजागर करने के लिए दिखाने के लिए अपने को देश के लिए नौशावर करने के लिए ततपर होते हैं और उसको दिखाना भी चाहते हैं That's why it is our duty that we have to follow our ruling regulations and we have to follow all these things which are associated and concerned to us. मुझे बस इतना ही कहना था. Thank you. तो उसी तरह से ये वायरिस है कि अगर एक के लिए हम तयार होके कुछ लगता है कि ठीक होगा तो नए आरूप लेके हमारे सामने आजाता है. और इससे जाता इसके बारे में हमें जोशी सर लगभग दो साल जब से ये है शुरू तब से वो अलग अलग जगाओं पर अपनी duty दे रहे हैं, सेवाइं प्रतान कर रहे हैं. और अभी फिलहाल स्वेम भी उसकी चपेट में आ गए थे, पर इशुर की दया से अब ठीक है, लेकिन मैं उन्हें छोड़ू भी नहीं, उन्होंने कहा था कि मैं नहीं बोल पाऊंगा, पर सर हो यहां पे और बोल लेना ऐसा कैसे हो सकता है. जोशी सर दो शब. परम सम्मानी विद्याले प्रुमूप में हो दाए, परम आदेनिया, हमारी वरिश के साथी, जोश्ता में, डॉक्टर अनिर जी, हमारे SMC के पदादिकारी का है, अभी बाओ प्रुमूप यहां पहुंचे, आए हुए हैं आज, हमारे सिक्षक साथी, और विद्याले के सभी सदस्ते, तहे दिल से, आप सब को मैं बढ़ाई देता हूँ, और परम पिता, परमिश्वर से प्रातरा करता हूँ, कि हम सभी लोग स्वस्तर है, क्योंकि इस सम संघर्ष की लड़ाई, और सब लोग फस रहेंगे, तो आने वाले सालों में, भविस्य में, हम गरतंत्र दिवस को बड़े हर्ष और उल्लास के साथ मना पाएंगे, बहुत सीमित संख्या में हम लोग यहां एकत्रित हुए हैं, बहुत अच्छा लगता था जब पूरा वि विद्यार्षियों के भीच होता था, बस एक परंपरा का जर्वहन जरूर हो रहा है, लेकिन जो उल्लास, जो उमंग, विद्यार्षी साथ घर में बैठे हुए, आज महसूस कर रहे होंगे कि कास्छों भी विद्याले में होते हैं, और इस समारों का हिस्ता होते हैं, जैसा पूर्व में हमारे वक्ताओं ने कहा कि हम एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं, और यह लड़ाई अभी बहुत चल्दी खत्म नहीं होई है, हम सभी को अपना बचाओ तो करना ही है, दूसरों का भी बचाओ करना है, कम से कम एक दूसरे से दूरी का पालन करते हुए और ठीका करन में अपने परिवार के अधिक से अधिक सदस्यों को, मैं तो कोऊंगा 100% लोगों को परिवार के सभी सदस्यों का ठीका करण करवा करके ही हम इस रड़ाई इस जंग से को जीत पाएंगे बहुत संभिदान में बहुत सारी बाते कही गई हैं और नेता लोग उसको अपने इसाब से कही बार खुड़ा बहुत फेर बदल भी करते रहते हैं, मैं उन बातों पर तो नहीं जाता, मैं बात करता हूँ अधिकारों की और करते क्योंकि बात करता हूँ मीत ही निर्दे सक बस तीन चीजें हम ध्यान रखें, कूल समाज में कौन क्या कर रहा है, दूसरे को न देखें, मैं क्या कर रहा हूँ, क्या मैं मेरे अंदर देश वेम की भावना है, क्या मैं सार्वेजिनिक संपत्री को नुक्सान पहुंचाता हूँ, क्या कोई ऐसा वक्त पर देता हूँ, जिससे कि हमारे देश की छवी तुमिल होती है क्या में मेरे अंदर ऐसे विचार है कि में समाज में लोगों की सेवा करने की भावना मेरे अंदर है कोई जरूरी नहीं है कि सभी लोग फौज में ही जाएं तभी देश वक्त कहला है हर व्यक्ति देश भक्त है जो देश के बारे में अच्छा सूचता है अपने कर्टब्यूं का निर्वहन भली भादी करता है सौ प्रतिसत न सही पचास प्रतिसत ही सही अगर हम अपने कर्टब्यूं का निर्वहन सही ढंग से कर पा रहे हैं अधिकारों की बात तो बहुत बात की है अगर मैं कर्तब भी अपने पूरे नहीं कर रहा हूँ तो अधिकार मेरे कहां से आ गए मेरा कोई अधिकार नहीं है किसी भी दरह का बले ही संबिदान ने मुझे बहुत सारे अधिकार दिये हूँ लेकिन अगर मैं कर्तप्र का निर्वान नहीं कर रहा हूं तो मैं अधिकारों का पात्र कम से कम नहीं उसमें नीद की निर्वे सकत्तु की भी बात कही गई है हमें मुझे याद आ रहे है ओ दिन सोचा था आज बहुत कम बोलूँगा बस संक्सेफ में उसे इस समाप्ति करूँ जब हम बहुत छोटे थे विद्याले जाया करते थे इसी तरह से गर्दकंतु दिवस और स्वक्तंता दिवस हमारों को मनाने के लिए प्रभात फेरिया निकला करते थी दिल्ली में तो बिल्कुल दूसरा है कि यहां एक दिन पहले हम लोग समारों को मना लेते हैं लिए गाउं में आज भी उससमें उस्तरप्रदेश अब उस्तरप्रदेश का हिस्ता था और ठीक 26 जन्वरी के ही दिन 15 अगस्ते के ही दिन हम और समूगान करते हुए घर घर जाते से और पहाडों में तो एक घर यहां पर है दूसरा घर एक किलोमीटर दूस तीशा फीन किलोमीटर दूर लेकिन फतंता दिवस के दिन घरतंता दिवस के दिन हर ठर Gri टोली अपने घर जनों के साथ एक झंड़ा सब के हाद में होता था और सबके घरों में जाते से और घर पर भी इतना गजब का उस्सा जहां पर फ्रैक खड़ा किया जाता था घर के पास एक परमपरा थी घर के पास जैसे ही पहुचते से मेरे घर के बाद तो परिवार के लोग उस जगह को लाल मिट्टी से लीव करके और पढ़े उससे की जैस खुष हो करके हम लोग फिर लोट करके प्रबात पेरी से वापस विद्याले पहुंचते थी विद्याले में सालस्टिक कारिकर और यह जरूर था कि हर बच्चे ने भाग लेना है चाहिए उस ग्रुप में ले चाया के लिए कुछ सभी बच्चों में वो कला नहीं होती ले और यहां हम सब लोग फिर भी हमारे साथियों में बहुत खुशी की बात है कि मैं बताया था कि यह समय बहुत खतरनाक है और अभी केस बहुत बढ़ रहे हैं बहुत जादे अभी पिछली बार तो किसी तरह से में जेल गया था करीकर एक साल तक नाग बंद रही सूंग नहीं पाया कुछ नहीं अब दो तीन मेहने पहले उससे थोड़ा निजात मिली तो नह काड़िक कुसे से मैं साज समाज के लिए थोड़ा बहुत कोवीट के दोरां जिस कारे में मुझे लगाया गया था तब का आशिरवाद रहा कि मैं विकुल स्वस्त हो गया और आप लोगों के पीछ हूं मैं इश्वर से प्रार्शना करता हूं कि हमारे सभी विद्याती स्वस्त रहे हैं हमारे सभी सि प्रशी मेंबर से जितने लोग यहां आए हुए हैं विद्याले परिवार के सदस्य सभी लोग इश्वर सभी को स्वस्त रहें रखे और हम इसी तरह से रासी वज को सलाम करते रहें घरतां से जिवत तवारों हर साल मनाते रहें और इश्वर करें अगली बार इस प्रांग सभी को अपने बच्पन में पहुंचा दिया बच्पन की सभी को यादे आई हूंगी इस पर्व को मना देगी दूसरी बार जुसर ने कहीं कि आज सच में हर किसी को बच्चों की कमी जरूर खल रही होगी वो हर्शो लास पच्चों का और वहरंगा रंकार एक्रम लेकिन उ अधन्यवार मैं यह एक कविता लिखी ती रामपरसाद बिस्मिल जी ने उस कविता के ही बोलों को कई संगीत दिर्माताओं ने अलग-अलग रूप में उसको पिरोया है उसको सजाया है और उसी का एक कहले जी यह रूप में आपके सामने प्रसुत करने वाला हूँ गाने का नाम है सरफरोशी की तमना सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजुए का दिल में है वक्त आने पे बता देंगे तुझे ऐ आसमा क्या बताएं हम जुनों ने शोक किस मन्जिल में है सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है सरफरोशी की तमना दूरियां उम्मीद की ना आज हम से छूट जाए मिल के देखा है जिने वो सपने भी नरूट जाए हौसले वो हौसले क्या जो सितम से तूट जाए सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है तेरे सोने रूप को हम एक नई बहार देंगे अपने ही लहू से तेरा रंग हम निकार देंगे देश मेरे देश तुझ पे जिन्दगी भी वार देंगे सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है सरफरोशी की तमना अब हमारे खुश्ब बन के महका करेंगे हम लहला हाती हर पसलों में सास बन के हम गुन गुनाएंगे आने वाली हर नसलों में खुश्ब बन के महका करेंगे हम लहला हाती हर पसलों में सास बन के हम गुन गुनाएंगे आने वाली हर नसलों में आने वाली आने वाली नसलों में सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजुवे कातिल में है धन्यवाद सब्सक्राइब नमस्कार मैंच पर पस्तित जेडी मडम, दाटर राजीर सेर, जोसी सेर, अमारा सम्सी की वाइस चारपसन, दाटर सेर, वाकी अमारा सब साथ साथिकर, इधर आयो हुए अमारा वाकी जब केस्ट, सभी को नमस्का. वेसे मैं समसकता हो, सेर, आय Sen, जो बच्यों का नहीं वोना, उनका बहुत दुग लग रहा है, मैं समसकता है, वेसे तो बहुत बड़ा लगता है, बहुत अच्य अच्छी बात बताते हैं, तो जो सला ना सुजाव देते हैं बहुत अच्छा लगता है अभी उड़का जो बाव है उसमें समस्कते हैं वो कितना दुक है नचे ना मौनके के खार हैं हम आपका सुभ दुक्का समस्कते हैं हम सब कटे मिलके परम्पिजा परवेश्वर से प्रात्रा भी करेंगे यह दुख जल्दी कदम हो जाए यह बीमारी जल्दी कदम हो जाए हमारा देश में हमारा स्कूल में दुबारा जो फुराणा मुगलता कुछी का मुगलता नोट का आये इसका हम प्रात्रा करें व्यस्य आज का दिन अमारा रिपरब्रेक्टि एक कांश्टिशन टेक अब सब्तमाल में उसमें कितनी लोग काम करें थे कितनी मेहने कितनी साल काम करें थे कितनी बड़ा है इसाब सब्तमाल मगर मैं समस्ता हूँ एक Constitution एक आद्बुक्त Constitution है इसमें सब कुछ बलती है अगर मैं चांस एक हिंदू से पूछते हैं तो मेरा ही प्रावलम है इसका क्या solution है वो तुरंदक बोलें किता का यसा ऐसे पढ़र आपका solution मिल जाएगा किसे ख्रीशियन से बोलते हैं वाइबल निकालता है बोलता है इसके साथ आपका solution मिल जाता है किसा मुसल्मान से बोलता हैं सो भॉलता है कि कुरान से पोड़ सब कुछ दूंखा इसतर एक बारत्यास एक इंडियन से पुच्छों कि इसका पोड़ सब कुछ विल जाते है यह सब कुछ मेंज आथिए इसलि नहीं हम इतना संपन है में कभी कभी सोचता है हमारा अध्य और आसपास पन्टोस अध्य पर में कभी सोचता है देख लो पाकिस्तान है आपका मालम ने कितनी भुग बरी है कितनी प्लॉलम है अगर वो पालिटिक्स नहीं करते हैं तो उतर रह ने सकते हैं इंडिये का बार में कुछ गड़त बोल नी सकते हैं तो उतर रहनी सकते हैं नहीं तो क्या होगा जो लोग कर पावन को उपर सोचेंगे वो आपस लड़ाई हो जाएगा आपकानी सिंद्धाय को इतना टुकड़ा उचुका है अपनी पता नहीं किसका हाथ में है वो देश है या देश नहीं है माल में इसी तरह आज कल पर्राता में स्री लंगा केते हैं करेट का केमत 500 बहुत है । कि आदरव्य सब चैना को बाता बात रहें वो बात क्या रहाई वो बात रहरं को ब्द बताम है जैनल में ज़ półनी चैना के चाहरो में बहुत इफरेंस है आं अब सुछ को सथते हैं अब सहो जारों मेरा कında 軸ते चीफिस के बारे में कुछ बोलते हैं, फिर भी जिन्दा रहते हैं, मारी साथ को चैना में नहीं हो सकता है, वो संपन, जो कभी कभी वो पीस है, जो पीस, सांती, जो हमारा है, वो सांती है, वास्तों में सांती, हम सब कुछ बोल सकते हैं, फिर भी घर सकते हैं, हम बोल सकते है तो हमारा सोक्षा है अमरा सिप्ति है इस अगर कोई इस तो चैनल बोल दिया तो रहा हुए जो उदर का जो सांतिय को समसान का सन् llegó हमारा सांतिय वह समय सा इस आई कि इस सबक्राइब काहां के काई गभी कि विस सोफता हूं इस सबका कारण इस हमिदा इन समिदा एक प्राइस यह जो भी आपका पॉलम है आपकाशिस इस अपका अंदर इसका अंदर दवाई कभी कभी हम एक परिवार में चार पांच लोग रहते हैं इस चार पांच लोग पर इंद दो इसकते हैं इतनी बड़ देश कहते हैं कि parts chciaест एक जरेकि एंग समिल सी कम ने थेक लगपग तरी तोसन फाईरट एकर किलोमेटर कहते है इस तरह है यिसriverा है नकृत ख pasti आज मेस कहते हैं मेरा चैतर पिल कहते है थेटितिरी लाध किलोमेटर कहते है है 29 स्टेट सेट सेवन उनियन प्रदेश है देखो लाइंग वेज जो अमारा समीदान में लाइंग वेज यहां इस लाइंगे है इसके फिर दोनाइंटे के ऊपर लाइंगेज बोलते हैं अलाग अलोग है अलाग अलाग बासा है अलाग मिट्टी है अलाग अलाग बैदास है अलाग अलाग नेचर है इतनी कुछ डिफर्ट्स बते हो भी हम कैसे ही एक साथ रह सकते हैं एक साथ बात कर सकते हैं इस हप्र कहां गश्ता है इस सब कुछ इसका है हुआ है तो इन सब्का कभी कि पर देखे जाए तो क्या बता है कि यह कोई में तो बताऊंगा यह कोई गीता या बाइबल या कुरान इससे ज़्यादा बड़ा है क्योंकि अगर बाइबल देखो किसे ने लेकर दिया बस उसके एक भी वर्ड चेंज नहीं कर सकते हैं हम गीता कुछ चीह पहर बड़ा नहीं कर सकते है मगर तुरान उसके नहीं कर सकते हैं मगर समीधार में है जह मैं इलल्भी करा तब हमलेश शहीं मैंसिखह जाताता है आ यह वोलाई बोला करतेती लोग है हुआ है हमारा जो समीधार यह पीलिद्ग डूर्ष टूर्श एम जीते बेस वो लिविंगा है किसे लिविंगा है किसे लिविंगा कुछ टूड़ गया कुछ तोड़ दिया हम उसके उपपर विचार कर सकते है नया लेकिया सकते है इसका मतलब कुछ फॉराना बात है वो हमारा आज कर्टीक नहीं है उसका डिलीट भी कसा यही तो अमन्मन्मन का हमारा समयधान का प्रविशन इस तरह देखो बहुत नरी चीज़ है यह सा नहीं है यह भी पासिबल है यह सा नहीं है आज मैं रहा बने कुछ बात आ गया मैं उ हमारा कित्रा बस्ता देखो वोभी समयधान में अलाग अलाग स्टेट है ठोन्टिन स्टेट सेच जिस ट्यूंटिन सेट के अंदर के विधान सबहा है यूस्विधान सबहा में अने वलो लोग कर गाउं से तोकां लुक सब है यक लोसो अगता का पांच साल का सबarnosThe तक है कि युषे में एपर नमघोंड हैं। उस सब वस्तां तो कितने अधुद वस्ता है ? युद्ध आसबुद वस्ता में, इसका फुराना एक्दम जोड भी नहीं सकते हैं, नया एक्दम अपनी मानज भर्जु पर विज भी नहीं सकते हैं। सबका एक सबका एक समाने इसका मतलब पुराणा लोग का भी समाने नयापन का भी समाने एक ग्रोइंग डात्मन अमारे देख प्रास्परस चलता है यह क्यों चलता है इसा इसी के वह से चलता है जो इस समीदान बनाने में जो लोग सम सामिलते वो कितरी सोचा होगा एक तरफ तो आमारा रडाई करने के लिए संदला अमारा सागीदों ने अपने कों दिया अपने प्रान दिया सब कुछ करा उनका जाने के बाद इस देश का आगे ले जाने के लिए आमें केसे रखना है हमें केसे बेव करना है हमारा पास क्या-क्या रूर्स इंडिकरीशन होना चाहिए कैसे उसका फालू करना है इसका कितनी दिमाग लोगोंने चलाया होगा वह वाक्य में काम बिले तारिफ है जैसे डाकर सबने बदाया एक चोटा सा बुक लिगते है वो चोटा सा बुक टारिफिलनमे बहुत तक जाते है इतनी बड़े समीधान इतनी बड़े वस्ता समीधान लिगना कोई बड़ी बात नहीं उसके आंतर जो चीस है वह बहुत बड़ी की जैसे इसना रफ्राना चीस है उसका बोलत भूण फोबीड़ें नया चीसे अध़ब एकदम आगे हैं पूरी दुनिया का देश के विश में आगे बढ़ाना कि सबका वस्ता अमारा समीदान में है इसी समीदान बढ़ाना में जो लोग सामिलते जो अमारा प्रणा अमारा आंसे से थे उन सबका नमन करता हो नमन करते हुए हम क्या करें ये कुछ तो है इसमें हमारा काम क्या है हमारे काम तो सिर्फ इत्रा यह देश है सार ने बताया हम सब अपने काफ अम सब अपने करतों है अपनी डूटी उसका इमानकार से निवाए उतना ही कार तो क्योंकि हमारे देश में इतना चाहरा चीज़ है हमें कुछ नया करने के शुरूत नहीं है कि सब कुछ है अन्सिटिशन में है सब कुछ हमारे देश का अंदर मिठी में बहुत कुछ है मेरा उस इलाका में दो एकट जैमेन है जब मैं इधर आया चंडी गड़ में आया मेरा पूरा नेसा उतर गया है चंडीगाड में आके जब जातें तेड़ न मेए दुच्वげ खोट एथा फोधा से लगव इतनी शूट काकिया इतनी बड़ा मिठी है इतनी बड़ा मिठी है यह तो इस दुनिया में खाय उर नहीं, इतनी पटल मिट्टी, मिट्टी शिर्फ हमारा जिसम्हें, क्यते हैं गंगा तरा पानी हामिर्त है, इा कोई थान रहत नहीं, इस अच्छा है, आपका मालो में इतनी इतनी बड़ी-बड़ी भान लगाते हैं, इतनी इतनी बड़ी मेशिल लगाने के बात बिसलेरी या मिनरल वाटर दायर करते हैं इस मिनरल वाटर यह कमते रखों तूसरे अप्ते उसका अंदर गंदिया जाता है मैंने कुद चार-पांच साव के पहले अपनी करतोविक्ता इमानदर से निबादें अगर यह निबादें तो अमारा देश और आगे बढ़ जाएगा और आगे बढ़ेगा इसी तरह और आगे बढ़ते रहें इसी विचार से मैं अपने बढ़े की वराम देता हूँ ज़े पारत नमस्कार थेंक यूर्माच थेंक यू सर आज हम यहां पर तेयत्तरवा गटना दिवस्तों मनाई रहे हैं साथ ही साथ आज 25 जन्वरी है और आज नैशनल वोटर्स ये भी है और सरकारी आदेश अनुसार हमें एक प्लेज भी लेनी है शपत भी लेनी है तो मैं आपसे आगरे करूँगा कि अपने सान पर खड़े हो जाए और सीधा हाथ आगे करें और मेरे पीछे दोहराएं हम भारत के लोग लोगतंत्र में अपनी पूरी आस्था रखते हुए ये शपत लेते हैं कि हम अपने देश की लोगतंत्रिक परमपराओं की मर्यादा को बना रखेंगे तथा स्वतंत्र निश्वक्ष एवं शांति पोन निर्वाचन की गरिमा को अक्षुन रखते हुए निर्भीक होकर धर्म वर्ग जाती समुदाय भाशा एवं अन्य किसी भी प्रलोभन से प्रभावित हुए बिना सभी निर्वाचनों में अपने मतादिकार का प्रयोग करेंगे दन्यवाद प्रदीवा पानेजी, दीम नरायन विश्रादीन, रजंदर जोशी और सभी साथी. आज का कारिक्राव बहुत ही बढ़िया रहा, हाना कि बच्चे हमारे पास फिरफ काज़ेश थे, जोगी डॉक्ड ऑक्टर जोशी ने सयाद किये, तो बच्चों आप इतनी सर्दी में अपनी रजाई से निखनके और फुल उनिफॉर्म में आए, बहुत ही बढ़िया रहा ये प्रोग्राम आपकी बजा से. Thank you very much, very proud of you. और थी तरह से देश की सेवा करते रहें. और खास तोर से मैं सन्यवाद करना जाऊंगी सारे सफाई करमचारियों का, जिन्होंने इतनी खुबसूरती से पूरा आयोजन किया है. And special thanks and first welcome Mr. Manjeet, please come on the stage sir. हमारे नए साथी ने जॉइंग किया है, तो इतका हम welcome करते हैं. आप नए PEP हैं हमारे यहाँ पे, जिन्होंने ये जन्ने का आरेंजमेंट और पूरा देख देख करी है. सर आईए, जोश आपना पूरला चाहेंगे सर, क्यासा लगा आप इस पूरला के? Respective, sir, ma'am और सभी teachers को बहुत बहुत देन्यवाद आपाद. और जैसा कि मैं पहले से ही flag और इन सब भी में मेरा पहले से ही रहता था बचपन से, मैं भी NCC केड़ेट रहूंग और ये flag का जहां भी अनावरण होता है, हमेशा मेरे को बलाय जाता था उसके लिए, इसके लिए मैंने क्लब्स में और अपने यहां भी भी के कई बार 26 जन सर ने इनको ready किया हुआ है, बहुत अच्छी uniform लगी और teachers से जादा तो हमारा अभी होगा नहीं है, मिलना लेकिन आज सर ने मिर और मैंने मिर को आज बोला था कि आज आना है और आपको flag के लिए करना है, तो बहुत अच्छा लगा है मैं, school में भी बहुत अच्छा लगा है बहुत अच्छा लगा है स्कूल अगले साल क्या होगा या आने वाले समय में क्या होगा, क्योंकि स्कूल नया बनने की भी बाते चल रही हैं, तो अगला प्रोग्राम कौन सा होगा, कहा होगा, और किस लेवल पे होगा, वो अभी suspense में है, पर तब तक के लिए सब अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें और इसी तरह से देश की भी हमें, जो भी हमारे कर्थवे हैं, उनको पूरा करते रहें, अपनी जितनी भी ड्यूटी समय असाइन हैं, वो करते रहें, और बस इसके साथ हम SMC मेंबर के साथ हम एक मीटिक करेंगे, कॉन्फरेंस रूम में, तो हॉल में, सभी कृपया ह में सभी आजाएं, SMC मेंबर के साथ मीटिक हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, जै हिद्द, जै